Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Central University of Punjab, जिसके अंदर PhD एडमिशन्स के प्रोग्राम्स के फॉर्म निकले हुए हैं। तो इस यूनिवर्सिटी के ऊपर मैं ये तीसरी वीडियो बना रहा हूँ, मतलब दो सेशन के एडमिशन पहले हो चुके हैं। जब भी इस यूनिवर्सिटी के PhD admission होते हैं मैं ज़रूर से ज़रूर इस पर वीडियो बनाता हूँ। और आप किसी यूनिवर्सिटी के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इस यूनिवर्सिटी के ऊपर वीडियो ज़रूर से बनाने की कोशिश करूँगा। आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये एक ओरिजिनल प्रोस्पेक्ट है Central University of Punjab Bathinda का, जिसके ऊपर इस यूनिवर्सिटी के बारे में बहुत कुछ आपको बताया गया है और साथ में इसको हम ये भी बताया गया क्या कि एडमिशन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो हम उन्हीं को देखने सबसे पहले इसके अंदर हम बात करेंगे कि यहाँ पर कितनी सीट वेकेंट हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपकी केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के अंदर यहाँ पर आपकी पाँच सीट वेकेंट हैं PhD के लिए। जो आपकी बायो इन्फॉर्मेटिक है और जो कंप्यूटिकल फिजिक्स है उसके अंदर चार सीट हैं, मैथमेटिकल के अंदर आपकी पाँच सीट हैं, स्टैटिस्टिक्स के अंदर आपकी दो सीट है, फिजिक्स के अंदर आपकी दो सीट हैं, बॉटनी के अंदर आपकी पाँच सीट हैं, जूलॉजी के अंदर आपकी चार सीट हैं, बायोकेमिस्ट्री के अंदर आपकी पाँच सीट हैं और माइक्रो बायोलॉजी के अंदर आपकी चार सीट वेकेंट हैं। साथ में जहाँ पर एग्री बिजनेस के अंदर आपकी दो सीट हैं और फूड साइंस के अंदर आपकी दो सीट हैं। आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो मास्टर डिग्री में 55% नंबर चाहिए और प्लस में आपका जेआरएफ क्वालिफाई होना चाहिए, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। आगे हम बात करें एजुकेशन के अंदर, इसके, इसके अंदर पाँच सीट हैं। फिजिकल एजुकेशन के अंदर आपकी तीन सीट हैं, कंप्यूटर साइंस टेक्नोलॉजी के अंदर एक सीट है और इन्वायरमेंटल साइंस के अंदर तीन सीट हैं। जूलॉजी के अंदर चार सीट हैं और आगे हम ज्योग्राफी के अंदर यहाँ पर चार सीट हैं। ह्यूमन जेनेटिक्स के अंदर पाँच सीट हैं। आपकी मेडिकल केमिस्ट्री के अंदर आपकी यहाँ पर कोई सीट नहीं है। साथ में फार्माकोलॉजी के अंदर आपकी तीन सीट हैं। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के अंदर आपकी दो सीट है। मास कम्युनिकेशन के अंदर आपकी एक सीट है। पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपकी चार सीट है। इंग्लिश के अंदर आपकी चार सीट हैं। हिंदी के अंदर आपकी दो सीट हैं। पंजाबी के अंदर आपकी छः सीट हैं और यहाँ पे आर्ट थिएटर के अंदर आपकी चार सीट है। म्यूजिक के अंदर आपकी पाँच सीट है। लॉ के अंदर आपकी पाँच सीट हैं। कॉमर्स के अंदर आपकी एक सीट है। इकोनॉमिक्स के अंदर आपकी छः सीट हैं। साथ में हिस्ट्री के अंदर आपकी पाँच सीट हैं और साइकोलॉजी के अंदर आपकी सॉरी सोशलॉजी के अंदर आपकी सात सीट हैं। साइकोलॉजी के अंदर आपकी चार सीट हैं। ये सभी आपके लिए सीट वेकेंट है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर 124 सीट हैं PhD के लिए जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी मास्टर डिग्री में पचपन परसेंट नंबर चाहिए और प्लस में आपका और भी इसमें जेआरएफ भी क्वालिफाई या नेट क्वालिफाई चाहिए। हम यहाँ क्राइटेरिया की बात करें तो ये आपको मैंने बताया है कि आपको इतने नंबर चाहिए और अगर आपके पास रिजर्वेशन है S C S T O B C है तो आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। साथ में जो भी कैंडिडेट है जो इसमें अप्लाई करना चाहता है उसके पास यू जी सी या सी एस I R का जेआरएफ क्वालिफाई होना चाहिए और आपके पास फेलोशिप होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल रहने वाले हो। क्योंकि लास्ट टाइम इसमें अप्लाई करने की कोशिश की थी उसमें इन फेलोशिप की डिमांड की थी, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आगे हम इसमें बात करेंगे यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म भरने की और कैसी एग्ज़ाम रहने वाला है। जो आपकी जेआरएफ की वेटेज है वो यहाँ पर सत्तर मार्क्स की है, इंटरव्यू आपका तीस मार्क्स का होने वाला है। और जहाँ पर नेट गेट की अलग से क्वालिफिकेशन पचास मार्क्स की है और यहाँ पे आपकी मास्टर डिग्री के जो प्रोग्राम के नंबर बीस नंबर रहने वाले हैं, इंटरव्यू तीस नंबर का है। एंट्रेंस की हम बात करें तो यूनिवर्सिटी में होगा ये आपका, जहाँ पर सत्तर मार्क्स की वेटेज होगी और साथ में तीस मार्क्स का इसमें इंटरव्यू होने वाला है। और मैं इसमें जानकारी की बात करें तो एडमिशन क्राइटेरिया भी इसको दिया गया है कि कैसे कैसे इसमें कौन कौन सी कमेटी होने वाली है, जिसके बारे में आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। और आगे हम इसमें बात करने वाले हैं कि इसमें अप्लाई करने के लिए आपको जो Central University of Punjab Bathinda की वेबसाइट पर जाकर विजिट करना है। आगे इसके अंदर हम जो इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट की जो डेट है वो तीन फरवरी है और आप लास्ट इसमें पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस तक तेईस तक अप्लाई कर सकते हो। और आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो आपका दो मार्च दो हज़ार तेईस को होगा और जो आपकी डेट ऑफ इंटरव्यू है वो आपकी, वो भी आपकी डाल दी गई है। साथ में हम इसमें बात करें कोर्स वर्क है आपका वो बीस मार्च से शुरू हो जाएगा और आपका एडमिशन के लास्ट डेट चौबीस मार्च रहने वाली है। यहाँ पर हम फ़ीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए हज़ार रुपये, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये और पी डब्ल्यू कैंडिडेट के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है, यह आपको इसके अंदर बताया गया है। जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो भी इसमें लागू रहने वाली है। और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप इसके अंदर से पता कर सकते हैं और मुझे भी बता सकते हैं, मैं आपको जानकारी देने की कोशिश ज़रूर से ज़रूर करूँगा। आगे हम इसमें फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर हॉस्टल के लिए, ह्यूमैनिटीज़ के लिए और PhD के लिए अलग अलग से आपको फ़ीस स्ट्रक्चर दिया गया है। तो आपकी फ़ीस है यहाँ पर ग्यारह हज़ार दो सौ और चौदह हज़ार रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है। कि जो कैंडिडेट PhD ह्यूमैनिटीज़ के अंदर करने वाले हैं उनकी फ़ीस थोड़ी कम है और साइंस वालों की फ़ीस चौदह हज़ार रुपये इसमें रहने वाली है। ये आपकी एडमिशन फ़ीस है और हॉस्टल के अलग से आपको अमाउंट दिया गया, हॉस्टल के अंदर आपकी तेरह हज़ार चार सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है और जो S C S T O B C student हैं उनके लिए अड़सठ सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है। और भी इसके अंदर आपको जानकारी चाहिए साइट पर विजिट कर सकते हैं, आपको ये सभी फैसिलिटीज़ इसके अंदर मिलने वाली हैं, हॉस्टल की सुविधाएँ भी हैं और जो भी जानकारी चाहिए आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट्स के साथ। Thank you so much.